नमस्कार फ्रेंड्स, मैं अनिल एक बार फिर आप सभी का geography के इस पार्ट ऑफ में आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज अपन बात करेंगे राजस्थान के परिचय पर। एक क्लास अपनी हो चुकी थी, ये जो क्लास है राजस्थान के परिचय की दूसरी क्लास है, इंपॉर्टेंट क्लास है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज अपन बात करेंगे राजस्थान की, और राजस्थान के अंदर अपन कर रहे थे स्थिति एवं विस्तार, और स्थिति एवं विस्तार में मैं आपको बता रहा था अक्षांश, तो अक्षांश अपना कंप्लीट हो चुका था। आज जो बात करेंगे वो बात करेंगे देशांतर की। देशांतर की देशांतर की बात करें यानी कि देशों, देशों प्लस अंतर प्लस समय, यानी कि देशों के बीच में जो अंतर होता है वो समय, वो किससे ज्ञात करते हैं अपन? देशांतर से। और देशांतर क्या है? देशांतर क्या है? एक काल्पनिक रेखा है। देखो भाई, देशांतर क्या है? ये क्या है? एक काल्पनिक काल्पनिक रेखा है, इमेजिनरी लाइन है, ये से कल्पना की गई है। जैसे अगर राजस्थान की बात करें तो देशांतर के आधार पर राजस्थान जो है वो कौन से गोलार्ध में, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखते हैं क्या है। ये अपनी पूरी पृथ्वी है, और इस पृथ्वी की मैं बात करूं तो इस पृथ्वी पर ये उत्तरी ध्रुव, उत्तरी ध्रुव, और ये कौन सा ध्रुव हो गया? दक्षिणी ध्रुव। देखो, उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को अपन क्या कहेंगे? देशांतर कहेंगे। क्या कहेंगे मेरे भाई? देशांतर कहेंगे। चले आगे, ये जो देशांतर होता है ये काल्पनिक रेखाएं होती है और ये उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाते हैं। कोई दिक्कत? चले आगे। अब देखो मेरे भाई, यहां पर ये पूरी पृथ्वी है, इस पूरी पृथ्वी को दो समान भागों में बांटने वाला ये रेखा हो गई, और इस रेखा को कहते हैं अपन ग्रीनविच रेखा। ग्रीनविच रेखा, ये जो ग्रीनविच रेखा है इसी को प्रधान यामोत्तर रेखा भी कहते हैं, यामोत्तर रेखा भी कहते हैं। देखो, ग्रीनविच रेखा इस पूरी पृथ्वी को दो समान भागों में विभाजित कर रही है। क्या कर रही है भाई? दो समान भागों में विभाजित कर रही है। ये जो भाग है ये पूर्वी भाग हो गया और ये पश्चिमी भाग हो गया। अब दो भाग हो रहे, आधा भाग इधर और आधा भाग इधर, इसलिए इसको बोलते हैं पूर्वी गोलार्ध। गोलार्ध का मतलब होता है गोले का अर्ध, यानी कि गोले का आधा भाग, और ये कौन सा हो गया? पश्चिमी गोलार्ध। कोई दिक्कत? देखो, पूर्वी गोलार्ध की बात करते हैं अपन, तो पूर्वी गोलार्ध ये पूरी पृथ्वी को अपन ने देखा था जीरो डिग्री भूमध्य रेखा काटती है, जीरो डिग्री भूमध्य रेखा। और जैसे अपन ने देखा था यहां पर भी एक अक्षांश था जिसका नाम था कर्क रेखा, और ये थे साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, या इसी को कहते हैं कर्क रेखा। क्या कहेंगे भाई इसको? कर्क रेखा। यहां पर अपना भारत स्थित है, यहां पर अपना पूरा भारत स्थित है। अब पूरा का पूरा भारत, अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि देशांतर के आधार पर कौन से गोलार्ध में, तो भारत जो है देशांतर के आधार पर पूर्वी गोलार्ध में। कौन से गोलार्ध में? पूर्वी गोलार्ध में। तो देशांतर के आधार पर भारत पूर्वी गोलार्ध में, देशांतर के आधार पर भारत पूर्वी गोलार्ध में, देशांतर के आधार पर भारत कौन से गोलार्ध में हो गया? पूर्वी गोलार्ध में हो गया। चलें आगे, देखो भाई ये जो पूर्वी गोलार्ध में अगर पूरा का पूरा भारत है तो राजस्थान भी इसी के अंदर होगा, राजस्थान भी भारत में ही स्थित है। यानी कि देशांतर के आधार पर, देखो भाई देशांतर के आधार पर, आधार पर जो भारत, जो राजस्थान है, राजस्थान के दो या फिर भारत, दोनों ही कौन से गोलार्ध में होंगे? दोनों ही पूर्वी गोलार्ध में होंगे। अब भारत की बात कर रहा हूं तो भारत को प्रत्येक देशांतर, प्रत्येक देशांतर पूर्वी गोलार्ध का ही काट रहा है, तो भारत के अंदर जितने भी देशांतर होंगे वो कौन से आएंगे? पूर्वी गोलार्ध के ही आएंगे। ठीक है, तो ये पूर्वी गोलार्ध, तो देशांतर के आधार पर भारत या राजस्थान पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। तो एक लाइन लिखिए यहां पर, लिखिए भाई देशांतर के आधार पर हेडिंग लगा ली और उसमें लिखिए कि देशांतर के आधार पर, देशांतर के आधार पर, देशांतर के आधार पर राजस्थान या भारत पूर्वी गोलार्ध में स्थित है, पूर्वी गोलार्ध में स्थित है, पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। ठीक है भाई, अब चलते हैं आगे। मिटा दिया, लिख दिया ना मतलब आपने, अब मिटा रहा हूं मैं इसको।
ठीक है, एक लाइन लिखिए यहां पर, एक चीज लिख लीजिए, देशांतर की परिभाषा। तो देशांतर बराबर थोड़ी सी एक परिभाषा लिख लो, बाद में काम में आएगी। तो लिखो इसमें, यह एक काल्पनिक रेखा है, यह एक काल्पनिक रेखा है जो उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाती है, जो उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाती है, जो उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाती है। ठीक है भाई, चलें देखो भाई, अब मैं बात कर रहा हूं देशांतर की। तो देशांतर में इस प्रकार से पूरी पृथ्वी है, बीचों बीच जो है जीरो डिग्री ग्रीनविच रेखा है, जीरो डिग्री ग्रीनविच रेखा, ये उत्तरी ध्रुव हो गया और ये दक्षिणी ध्रुव हो गया। देखो यहां पर अगर अपन बात करते हैं तो पूरी पृथ्वी पर इस प्रकार से ये सारे के सारे देशांतर हैं, ये सारे के सारे देशांतर हैं। तो इस प्रकार से एक ग्रिड के रूप में ये फैले हुए पूरी पृथ्वी पर। और जैसे अगर मैं बात करूं इन अक्षा सॉरी देशांतर की, तो एक जो देशांतर होता है वो यहां से स्टार्ट हुआ, यहां से स्टार्ट हुआ, इस प्रकार से चलता रहता है और यहां पर आकर इसमें मिल जाता है। तो ये एक कोण के रूप में दिखाई दे रहा है। इसकी आकृति किसके रूप में दिखाई दे रही है भाई? कोण के रूप में। तो इसको कोणीय भी कह सकते हैं इसकी प्रकृति। जैसे मैंने वहां पर चापीय लिखवाई थी, यहां पर देशांतर की जो प्रकृति है वो कैसी है भाई? कोणीय या चापीय, कोणीय फिर चापीय इसकी प्रकृति है। तो यहां पर आप एक लाइन लिख लीजिए कि देशांतर की प्रकृति, देशांतर की प्रकृति कोणीय या चापीय है, कोणीय या चापीय है। जबकि अक्षांश की क्या थी? वृत्तीय थी, इसकी कैसी है? चापीय थी। अब देखो मैंने कह रखा है कि भाई ये जितने भी ये सारे के सारी लाइनें हैं, ये सारे की सारी क्या है? देशांतर है, लॉन्गिट्यूड है। और ये देशांतरों की जो संख्या है, ये देशांतरों की संख्या पृथ्वी पर, पृथ्वी पर 360 है भाई। कितनी है? 360। तो पृथ्वी पर कुल कितने देशांतर पाए जाते हैं? 360। एक लाइन लिखिए, पृथ्वी पर कुल 360 देशांतर पाए जाते हैं। पृथ्वी पर कुल 360 देशांतर पाए जाते हैं। कितने देशांतर? 360 देशांतर पाए जाते हैं। ठीक है भाई, चलें आगे। देखो अब देखो, एक देशांतर को पार करने में, एक देशांतर को पार करने में, देशांतर को पार करने में चार मिनट का समय लगता है भाई। कितने मिनट का? चार मिनट का। तो मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं भाई, दो देशांतर को पार करने में, तो आप कहोगे कि सर दो को चार से मल्टीप्लाई कर दो, क्योंकि एक देशांतर को चार मिनट लगता है तो दो देशांतर को आठ मिनट लगेगा। एक लाइन लिखिए भाई यहां पर, एक देशांतर को पार करने में चार मिनट का समय लगता है। एक देशांतर को पार करने में चार मिनट का समय लगता है। चार मिनट का समय लगता है। ठीक है भाई, लिख लिया। अब देखो, अब जैसे एक को पार करने में चार तो दो को पार करने में आठ, इसी प्रकार से अगर पंद्रह देशांतर को पार करेंगे तो चार से मल्टीप्लाई कर दो चार मिनट से, तो कितना आ जाएगा साठ मिनट। और साठ मिनट को हावर में चेंज करेंगे तो भाई साठ मिनट का हावर में चेंज करेंगे तो डायरेक्ट बता दो ना, एक घंटा हो रहा है। तो हमको पता है भाई साठ मिनट का एक घंटा होता है, ठीक है। यानी कि पंद्रह देशांतर को पार करने में एक घंटे का समय लगेगा। लिखो, पृथ्वी पर, ये क्वेश्चन पूछा भी गया भाई, पृथ्वी पर पंद्रह देशांतर को पार करने में, पृथ्वी पर पंद्रह देशांतर को पार करने में चार मिनट का, सॉरी सॉरी सॉरी, पंद्रह देशांतर को पार करने में साठ मिनट या एक घंटे का समय लगता है। साठ मिनट या एक घंटे का समय लगता है। लिख लिया भाई, चले देखो, लिख लिया ना, देखो चलते हैं आगे।
अब देखो, एक देशांतर ये है, दूसरा देशांतर ये है, दो देशांतरों के मध्य जो दूरी होती है वो 111.32 किलोमीटर। कितनी हो रही है भाई? 111.32 किलोमीटर की दूरी हो रही है। ठीक है, तो एक लाइन लिखिए, एक लाइन लिखिए कि दो देशांतर को पार करने में, दो देशांतर को पार करने में, सॉरी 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 स्टूडेंट्स, अपन को ये लाइन नहीं लिखनी थी, थोड़ा उसको कट कर दीजिए, कोई बात नहीं, ठीक है, दूसरी लाइन लिखिए, सॉरी। दो देशांतरों के मध्य 111.32 किलोमीटर दूरी है, दो देशांतरों के मध्य 111.32 किलोमीटर की दूरी है, 111.32 किलोमीटर की दूरी है। ठीक है, 111.32 किलोमीटर की दूरी है। चले देखो, अब देखो भाई, यहां पर एक क्वेश्चन और पूछ लिया जाता है कि दो देशांतरों के मध्य की दूरी को किस नाम से जाएंगे, तो गोरे। बहुत बार एग्जाम में भी आया भाई ये। तो यहां पर एक, एक लाइन लिखो कि दो देशांतरों, दो देशांतरों के मध्य, दो देशांतरों के मध्य की दूरी को गोरे कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? गोरे कहते हैं। दो देशांतरों के मध्य की दूरी को गोरे कहते हैं। क्या कहेंगे? गोरे कहेंगे। चले अब देखो, ये लिख लिया अपन ने, मिटा रहा हूं मैं इसको। अब देखो भाई, अगर मैं भारत की बात करता हूं, अगर मैं भारत की बात करता हूं तो ये अपना भारत है, ये अपना भारत है। और इस भारत की मैं बात करूं तो इस भारत में यहां पर एक रेखा है, उस रेखा को बोलते, वो जो देशांतर है वो देशांतर है साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर, और इससे भारत का समय ज्ञात करते हैं, इसलिए इसको बोलते हैं मानक समय रेखा, मानक समय रेखा। अभी क्यों खींची गई इसके बारे में बाद में डिस्कस करेंगे। अभी मेरे को, अभी मेरे को जो पता करना है वो क्या करना है, एक क्वेश्चन जनरली आपने देखा होगा कि ग्रीनविच रेखा से भारत का समय कितना आगे है, और अपन रटते हैं उसको साढ़े पांच घंटे, तो रटना नहीं है, उसको समझना है। देखो भाई, ये माना कि ये पूरी पृथ्वी है और इसके बीचों बीच ये ग्रीनविच रेखा है, ठीक है। तो मैं इस ग्रीनविच रेखा को उठाकर ला रहा हूं और मैं इस ग्रीनविच रेखा को यहां पर ले आया, ठीक है। ये क्या है, ग्रीनविच रेखा, ठीक है। और इस ग्रीनविच रेखा की बात करें तो ये जीरो डिग्री है। अब इस जीरो डिग्री के इधर जाएंगे तो पूर्वी भाग आ गया और इधर जाएंगे तो पश्चिमी भाग आ गया। पूर्वी भाग में जाते तो समय क्या होगा, बढ़ेगा, प्लस प्लस होगा, और इधर पश्चिमी भाग में जाएंगे तो माइनस में होगा, माइनस में होगा। समझ में आ रहा है? अब मान लो कि भारत जो है, मान लो क्या है, भारत जो है वो देशांतर के आधार पर पूर्वी गोलार्ध में, कौन से गोलार्ध में, पूर्वी गोलार्ध में। अब पूर्वी गोलार्ध में जो है तो पूर्वी गोलार्ध में जैसे जैसे जाएंगे तो समय की समय बढ़ेगा। सेम टाइम यहां पर अगर 12 बजे तो इधर जैसे जैसे जाएंगे तो समय इधर बढ़ता जाएगा, ठीक है। अब मुझे अगर भारत की मानक समय रेखा तक जाना है, कि मानक समय रेखा साढ़े बयासी, यहां से भारत का समय निश्चित किया जाता है, तो मुझे यहां का समय, भारत का समय निकालना है तो मुझे साढ़े बयासी निकालना पड़ेगा, साढ़े बयासी सही। तो मुझे क्या होगा कि इसके बीच में जितने भी देशांतर हैं उन देशांतरों को काउंट करना पड़ेगा। इनको गिनता गिनता मैं यहां पर जाता हूं तो यहां पर जाता हूं तो यहां पर कितना आ गया ये साढ़े बयासी। अगर मैं जीरो से साढ़े बयासी तक जाता हूं तो मुझे साढ़े बयासी ही देशांतर मिलेंगे। अब मैं आपसे कहूं कि मुझे, मैं आपको कितने भी देशांतर बोल दूं, भाई मैं कहूं कि मुझे दो देशांतर पार करना है तो मुझे कितना समय लगेगा, तो आप कहोगे कि सर एक देशांतर को पार करने में चार मिनट, तो दो को आठ मिनट हो गया, इसमें कौन सी बड़ी बात है। अब मैंने कहा कि मुझे तो दस देशांतर पार करना है, तो आपने कहा कि सर दस को चार से मल्टीप्लाई कर दो तो चालीस मिनट हो गया, पंद्रह को तो साठ हो गया, ठीक है, चार से मल्टीप्लाई किया तो। अब मैं यहां से यहां तक की बात करूं तो यहां से जीरो से यहां गिनता चला, भाई मुझे देशांतरों का पता चल जाएगा तो निकाल लूंगा समय। तो यहां पर कितना हो गया, साढ़े बयासी देशांतर मिले मुझे। और जब इसको मैं चार से मल्टीप्लाई करता हूं चार मिनट से, तो मुझे यहां पर शायद चौदह सौ, सॉरी सॉरी तीन सौ तीस मिनट में लगती है। और इसको जब हावर में चेंज करता हूं तो साठ मिनट से इसमें क्या करना है, भाग देना पड़ेगा, और भाग देता हूं तो पांच घंटे तीस मिनट। कितना है मेरे भाई? पाँच घंटे तीस मिनट का समय इसमें लगा। कोई दिक्कत है क्या? नहीं है ना? चले देखो भाई, लिखो इसके अंदर, लिखो इसके अंदर, ग्रीनविच रेखा से, लिखो भाई, ग्रीनविच रेखा से भारत का समय, ग्रीनविच रेखा से भारत का समय पांच घंटे तीस मिनट आगे हैं। अब मान लो कि जो भारत है, ये भारत ग्रीनविच रेखा से अगर पश्चिमी भाग में होता, सेम कंडीशन होती, पश्चिमी भाग में होता तो समय आगे नहीं होता, पीछे होता। और पीछे कितना होगा? पांच घंटे तीस मिनट, यानी कि पांच घंटे तीस मिनट अपना समय क्या होता, पीछे होता, अगर पश्चिमी गोलार्ध में होता तो। लेकिन भारत जो है और राजस्थान जो है वो देशांतर के आधार पर कौन से गोलार्ध में है? वो है पश्चिमी गोलार्ध में, सॉरी पूर्वी गोलार्ध में। ठीक है, तो यहां तक एक बार इसको आप थोड़ा सा डायग्राम को बना लीजिए, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। डायग्राम को बना लीजिए भाई। डायग्राम क्या है कि डायग्राम से आप सारी चीजों को आसानी से याद कर सकते हो। अभी मैंने ये सब चीजें समझा दी, लेकिन कुछ समय के बाद ये चीजें आप भूल जाओगे, मुझे पता है। और डायग्राम ऐसी चीज है कि वो आपको याद दिला देगी, ठीक है ना। तो आपको ये डायग्राम बनाना ही पड़ेगा, ठीक है भाई। तो इस तरीके से आपको सारी चीजें मेंटेन करनी पड़ेगी। चले अब देखो अपन आगे देखते हैं भाई, इससे यहां से क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा। मिटा रहा हूं मैं इसको। चले भाई देखो, यहां पर अगर अपन बात करते हैं तो अपन ने देशांतर पढ़ लिया। अब देखो यहां पर कुछ डेट्स हैं जहां से अपन को क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे अपन को पूछा जाएगा 21 मार्च, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया। 23 सितंबर, बहुत बार 21 जून, और 22 दिसंबर। तो यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है और ये सब चीजें क्या है, इसी से देशांतर से ही रिलेटेड है, इसलिए मैं यहां बता देता हूं इसको, ठीक है। इंडियन geography भी मैंने वहां पर भी बताया, जिनको वहां पर समझ में नहीं आया वो यहां पर देख लें और चीजों को समझें, ठीक है। तो सबसे पहले अपन पढ़ने जा रहे हैं यहीं पर विषुव की घटना। विषुव की घटना, ये जो विषुव होता है क्या होता है, देखो भाई सबसे पहले इसकी डेफिनेशन समझनी होगी। ये है अपनी पूरी पृथ्वी, और इस पूरी पृथ्वी की मैं बात करूं तो इस पूरी पृथ्वी के बीचों बीच एक अक्षांश है जिसको बोलते हैं जीरो डिग्री भूमध्य रेखा, ठीक है, या फिर इसे कहते हैं विषुवत रेखा, विषुवत रेखा, या फिर इसे कहते हैं इक्वेटर, ठीक है भाई। अब देखो यहां से अगर मैं बात करता हूं तो ये सूर्य का प्रकाश यहां पर आएगा। सूर्य क्या करेगा, प्रकाश डालेगा, क्योंकि पृथ्वी का खुद का कोई प्रकाश नहीं होता, प्रकाश का स्रोत क्या होता है, सूर्य है। ये सूर्य यहां पर प्रकाश डालता है, तो सूर्य मैंने कहा था भाई कर्क रेखा से मकर रेखा के बीच हमेशा क्या प्रकाश डालता रहेगा। तो माना कि सूर्य अभी कर्क रेखा पर है, तो कर्क रेखा से नीचे जाएगा फिर तो दक्षिणायन हो रहा है, और दक्षिणायन जब सूर्य इस प्रकार से जा रहा है, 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 तो एक बार किस पर जाएगा, भूमध्य रेखा पर, ये जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, यहां पर भी मकर रेखा है। फिर यहां से जब ऊपर जाता है तो फिर से एक बार भूमध्य रेखा पर आता है, यानी कि वर्ष में, यानी कि साल में बारह माह में, बारह माह में सूर्य भूमध्य रेखा पर दो बार, कितनी बार, दो बार लंबवत पड़ता है। क्या पड़ता है भाई, लंबवत पड़ता है, बिल्कुल स्ट्रेट। तो यही क्वेश्चन पूछा जाता है यहीं से कि सूर्य का प्रकाश वर्ष में, वर्ष में दो बार, कितनी बार, दो बार लंबवत पड़ता है भूमध्य रेखा पर, और इसी को कहते हैं विषुव की घटना। क्या कहते हैं भाई, विषुव की घटना। ध्यान से सुनना, दोबारा बोलता हूं, सूर्य का प्रकाश जब भूमध्य रेखा, सॉरी, सूर्य का प्रकाश वर्ष में दो बार भूमध्य रेखा पर लंबवत पड़ता है, इस घटना को विषुव की घटना के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो यहां पर लिख देता हूं सबसे पहले, सूर्य का प्रकाश, सूर्य का प्रकाश वर्ष में दो बार, कितनी बार, दो बार भूमध्य रेखा पर लंबवत पड़ता है, तो इस घटना को विषुव की घटना कहते हैं। कौन सी घटना कहेंगे? विषुव की घटना कहेंगे। अब देखो दो बार कब कब पड़ता है, एक तो पड़ता है 21 मार्च को और एक पड़ता है 23 सितंबर को। तो 23 सितंबर और 21 मार्च को सूर्य जो है भूमध्य रेखा पर लंबवत पड़ेगा और इस घटना को विषुव की घटना के नाम से जाना जाएगा। अब मैं आपसे पूछूं कि पहले सर्दी आती है या फिर गर्मी आती है, सॉरी सर्दी आती है फिर बारिश का मौसम आता है, तो आपको कि सर पहले तो बारिश का मौसम आएगा। तो 21 मार्च के बाद ये बारिश का मौसम स्टार्ट हो जाता है और इसलिए 21 मार्च को जो घटना घटेगी वो होगी बसंत विषुव, बसंत विषुव की घटना। तो क्वेश्चन पूछा भी गया कि बसंत विषुव की घटना कौन से दिन घटित होगी, तो 21 मार्च को बसंत विषुव की घटना घटित होगी। कोई दिक्कत? चले। और 23 सितंबर को सर्दी स्टार्ट हो जाएगी तो शरद विषुव, शरद विषुव की घटना यहां पर घटित होगी। किसकी घटित होगी? शरद विषुव की घटना यहां पर घटित होगी। चलें आगे, कोई दिक्कत तो नहीं है। देखो भाई लिखो इसके अंदर विषुव की घटना और इसमें लिखो, इसमें लिखो कि लिखो सूर्य का प्रकाश जब, लिखो भाई सूर्य का प्रकाश जब वर्ष में दो बार, वर्ष में दो बार भूमध्य रेखा पर लंबवत पड़ता है, पर लंबवत पड़ता है, तो इस घटना को, तो इस घटना को विषुव की घटना कहते हैं। तो इस घटना को विषुव की घटना कहते हैं, विषुव की घटना कहते हैं। ठीक है, फिर लिखो 21 मार्च, हेडिंग लगाओ भाई 21 मार्च। लिखो इस दिन सूर्य का प्रकाश भूमध्य रेखा पर लंबवत पड़ता है। इस दिन सूर्य का प्रकाश भूमध्य रेखा पर लंबवत पड़ता है। इस घटना को बसंत विषुव की घटना कहते हैं। इस घटना को बसंत विषुव की घटना कहते हैं। क्या कहते हैं? बसंत विषुव की घटना कहते हैं। ठीक है, बसंत विषुव की घटना कहते हैं, बसंत विषुव की घटना कहते हैं। ठीक है, फिर लिखो तेईस सितंबर, हेडिंग लगाओ तेईस सितंबर, और तेईस सितंबर लिखो। इस दिन सूर्य का प्रकाश, सिस्टमेटिक तरीके से बनाइए नोट्स तभी सही रहेगा। इस दिन सूर्य का प्रकाश, इस दिन सूर्य का प्रकाश भूमध्य रेखा पर लंबवत पड़ता है, भूमध्य रेखा पर लंबवत पड़ता है। इस घटना को विषुव की घटना, सॉरी, इस घटना को शरद विषुव की घटना कहते हैं, शरद विषुव की घटना कहते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत? अब देखो 21 मार्च और 23 सितंबर ऐसी डेट है, इस दिन जो है पृथ्वी पर दिन और रात की स्थितियां समान रहती है। दिन और रात की स्थितियां कैसी रहेगी? समान। यानी कि इस पृथ्वी पर दो ही ऐसे दिन होते हैं जब दिन और रात समान रहते हैं, यानी 12-12 घंटे के होते हैं। ठीक है, तो नोट बनाकर लिखो, 21 मार्च व 23 सितंबर को दिन व रात की स्थिति समान होती है। दिन व रात की स्थिति समान होती है। दिन व रात की स्थिति कैसी होती है? समान होती है। ठीक है, अब यहां से क्वेश्चन पूछा गया कि बसंत विषुव की घटना निम्न में से कौन से दिन होती है, तो 21 मार्च, 23 सितंबर, 4 जुलाई, ये सब आपको वहां पर दिया जाएगा। ठीक है, तो ध्यान रखना बच्चे, कब होती है? 23 सितंबर, तो 21 मार्च को, ठीक है ना। एक बार आप यहां से एक बार इस डायग्राम को उतार लीजिए, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। एक बार इस डायग्राम को उतार लीजिए भाई, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। चले, उतार लिया आपने, अब अपन आगे बढ़ते हैं। और जो अब चीज जो मैं बताने जा रहा हूं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और अब जो अपन पढ़ेंगे संक्रांति वगैरह पढ़ेंगे, संक्रांति या फिर अयनात के बारे में बात करेंगे, और वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक देखो वहां से क्वेश्चन किस टाइप में पूछा जाता है कि समझ में आपके सब कुछ आ रहा है, सब कुछ आते हुए भी वहां से आप क्वेश्चन गलत करते हो, और क्वेश्चन कैसे गलत होता है और आपको कैसे सही करना है वो सब चीजें मैं आपको बताऊंगा, ठीक है भाई। तो चलते अपन अब पढ़ने जा रहे अपन संक्रांति या फिर अयनात की घटना। संक्रांति या फिर अयनात की घटना। 10 मिनट है भी, कोई दिक्कत नहीं है क्लास का। देखो भाई, संक्रांति या अयनात की घटना, संक्रांति या फिर अयनात की जो घटना होती है वो क्या होती है भाई? देखो, अगर आपको विषुव समझ में आया है तो ये भी समझ में आएगा। देखो भाई, ये पूरी पृथ्वी है, ठीक है, समझना ध्यान से, और इस पूरी पृथ्वी पर इस प्रकार से जीरो डिग्री भूमध्य रेखा है, भूमध्य रेखा है। यहां से ऊपर की तरफ जाते हैं तो यहां पर कर्क रेखा आ जाएगी, और कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश है, और यहां पर आ जाएगी मकर रेखा। अब यहां से आ जाएगा सूर्य। ये सूर्य क्या करता है? प्रकाश डालता है। मैंने कहा था कि सूर्य पृथ्वी पर कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में क्या डालेगा? प्रकाश डालेगा, ठीक है भाई। ये क्या करता है? वर्ष में, वर्ष में दो बार, पहली बार कर्क रेखा पर प्रकाश डालेगा और दूसरी बार मकर रेखा पर प्रकाश डालेगा। इस घटना को संक्रांति या फिर अयनात के नाम से जानते हैं। दोबारा से सुनना, सूर्य का प्रकाश वर्ष में दो बार, पहली बार कर्क रेखा पर व दूसरी बार मकर रेखा पर लंबवत पड़ता है, तो इस घटना को संक्रांति या अयनात के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? संक्रांति या फिर अयनात के नाम से जानते हैं। कोई दिक्कत? चलें आगे। अब देखो मैं लिख देता हूं, सूर्य का प्रकाश, सूर्य का प्रकाश, आप भी लिखते जाइए, सूर्य का प्रकाश जब पृथ्वी पर पड़ता है तो वर्ष में दो बार, पहली बार कर्क रेखा, और कर्क रेखा पर 21 जून को पड़ता है भाई, कब? 21 जून। पहली बार कर्क रेखा पर व दूसरी बार मकर रेखा पर लंबवत पड़ता है, तो दूसरी बार मकर रेखा, और मकर रेखा पर 22 दिसंबर को लंबवत पड़ता है, तो इसे संक्रांति या अयनात के नाम से जानते हैं। संक्रांति या अयनात के नाम से जानते हैं। कोई दिक्कत? संक्रांति अयनात की घटना क्या होती है? सूर्य का प्रकाश जब पृथ्वी पर पड़ता है तो वर्ष में दो बार, पहली बार कर्क रेखा पर और दूसरी बार मकर रेखा पर लंबवत पड़ता है, तो इसे अपन क-, क्या कहेंगे, क्या कहेंगे? संक्रांति या फिर अयनात कहेंगे। अब देखो 21, अब देखो जो 21 जून है, 21 जून को सूर्य कर्क रेखा पर लंबवत पड़ेगा, ठीक है, और इस दिन को कहेंगे कर्क संक्रांति, कर्क संक्रांति। और जब मकर संक्रांति, सॉरी मकर रेखा पर 22 दिसंबर को पड़ेगा तो इसे कहेंगे मकर संक्रांति।
ठीक है ना भाई। तो यहां पर अगर अपन बात करते हैं बच्चे तो ये सारी चीजें समझ में आनी चाहिए। यहां तक आपके समझ में आ गया, धीरे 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 सब समझ में आ जाएगा, ज्यादा उलझना नहीं है क्योंकि 20 से 25 क्वेश्चन यहां पे बनेंगे, आंसर सिर्फ और सिर्फ दो ही होंगे, आंसर सिर्फ और सिर्फ दो ही होंगे भाई। ठीक है, तो लिखिए इसके अंदर सबसे पहले परिभाषा मैं लिखवा देता हूं, या फिर आपने लिख लिया होगा, जिन्होंने नहीं लिखा वो अब लिख ले। लिखो इसमें संक्रांति या फिर अयनात की घटना, और इसमें लिखो सूर्य का प्रकाश जब पृथ्वी पर पड़ता है तो वर्ष में दो बार, पहली बार कर्क रेखा पर व दूसरी बार मकर रेखा पर लंबवत पड़ता है, तो इस घटना को संक्रांति या अयनात के नाम से जानते हैं, संक्रांति या अयनात के नाम से जानते हैं। कोई दिक्कत भाई? कोई दिक्कत नहीं है ना? चलते हैं आगे। ठीक है, तो ये डायग्राम बना लीजिए थोड़ा सा, फिर मैं आगे आपको करवाता हूं। थोड़ा सा डायग्राम बना लीजिए, ठीक है, डायग्राम कर लीजिए, ठीक है ना भाई। और डायग्राम के बाद अपन बात करेंगे। अब डायग्राम आपने, आपने कर लिया। अब देखो इक्कीस, 21 जून को सूर्य कहां पर, कहां पड़ रहा है? कर्क रेखा पर, और इसे कर्क संक्रांति कहते हैं। क्या कहते हैं? कर्क संक्रांति। और 22 दिसंबर को मकर रेखा पर लंबवत पड़ेगा तो इसे मकर संक्रांति कहेंगे। ठीक है, तो हेडिंग लगाइए यहां पर 21 जून लिखो, इसके अंदर हेडिंग लगाओ, इसमें लिखो 21 जून, इसमें लिखो कि, इसमें लिखो भाई, इस दिन सूर्य का प्रकाश, इस दिन सूर्य का प्रकाश कर्क रेखा पर लंबवत पड़ता है, कर्क रेखा पर लंबवत पड़ता है कर्क रेखा पर लंबवत पड़ता है, इसलिए इसे कर्क संक्रांति के रूप में जाना जाता है, इसलिए इसे कर्क संक्रांति के रूप में जाना जाता है। अब यहां पर दिन और रात की स्थितियां अलग-अलग होगी, बड़ा होगा दिन फिर छोटा होगा। तो उत्तरी गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन कौन सा होता है, सबसे छोटी रात कौन सी होती है, सबसे लंबी रात कौन सी होती है, सारी चीजें यहाँ पर देखेंगे अपन दक्षिण गोलार्ध के बारे में। तो दोनों गोलार्धों के बारे में देखेंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, अपन नेक्स्ट क्लास में इसी को कंटिन्यू करेंगे और इसी के आगे अपन चलेंगे। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान। ठीक है, चलते हैं आगे।